30 साल से कब्जा हो या 50 साल से हो या 100 साल से हो, कब्जा अगर हक लेने का सही तरीका मालूम होगा ना तो आप अपने संपत्ति को जरूर वापस पा सकते हैं, लेकिन तरीका सही होना चाहिए। देखिए, सबसे पहले यहाँ जो सवाल है देखते हैं कि ज-, मेरा जमीन 30 साल से कब्जा मगर कोई दूसरा आदमी उसका दाखिल खारिज करा लिया। देखिए, संपत्ति जो है इसको अगर कोई कब्जा करता है, ठीक है, कब्जा करता है और उसका दाखिल खारिज भी करा लेता है, दाखिल खारिज भी करा लेता है, तो इसका मतलब ये है कि दाखिल खारिज अगर उसके नाम से हो गया, किसके नाम से, कब्जाधारी के नाम से, है ना, दाखिल खारिज भी हो गया, तब इसके पास तो एक चीज और ऑप्शन कानून से चला गया, प्रतिकूल कब्जा का कॉन्सेप्ट। मतलब ये अब इसके लिए कोई प्रतिकूल कब्जा का कॉन्सेप्ट लागू नहीं होगा। मतलब ये 12 साल से कब्जा रखे या 20 साल से रखे, 20 साल से रखे, ये एक तरह से अवैध जो है तरीके से किसी संपत्ति को दखल करने के बराबर ही होगा और ये अपना मालिकाना हक का दावा भी कभी नहीं कर सकता, इसलिए कि खुद ही मालिक है तो मालिकाना हक का दावा कैसे करेगा। अभी तो खुद ही मालिक है ना, उसी के नाम से दाखिल खारिज है, उसी के नाम से संपत्ति है, तो वो मालिक ही है, वो तो मालिकाना हक कहाँ से हुआ। लेकिन ये साबित करना है कि ये मालिक नहीं है, कैसे? तो जमीन जो है 30 साल से अगर कब्जा करके रखा हुआ है तो आपके पास तो वो कागज होना चाहिए जो आपकी संपत्ति है, आपका संपत्ति है, मान लेते हैं 30 साल से कब्जा है तो आपका जमीन का रजिस्ट्री है या जमीन का खतियानी जमीन है, तो वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट होना चाहिए। उसके साथ आपको कोर्ट में टाइटल सूट केस फाइल करना पड़ेगा, ठीक है। और टाइटल सूट से होगा क्या कि कब्जाधारी को नोटिस भेजा जाएगा कोर्ट से और उसको जवाब देना पड़ेगा कि आप जो ये संपत्ति 30 साल या जो भी है, वो डिपेंड करता है कि किस टाइप का संपत्ति है और किस टाइप से जो है आपका जवाब तैयार किया गया। तो यानी ये ज-, इसको जवाब देना पड़ेगा कि किस आधार पे आपका कब्जा है। आप जो कब्जा कराए सिर्फ दाखिल खारिज करा के, जस्ट कुछ दिन पहले का है जो सुप्रीम कोर्ट का बयान है, ज़्यादा समय नहीं हुआ है ना, आप बोल सकते हैं एक महीना पहले की बात है कि दाखिल खारिज कराने से मालिकाना हक नहीं होता है संपत्ति का, ठीक है। दाखिल खारिज एक प्रक्रिया है कि दाखिल खारिज करा के सिर्फ आप मालिक नहीं हो सकते, मतलब दो प्रोसेस है पूरा आपको फॉलो करना पड़ेगा। अब कोई व्यक्ति सिर्फ दाखिल खारिज करा लेगा, मान लेते हैं रजिस्ट्री नहीं करा है, सिर्फ दाखिल खारिज करा लिया तो संपत्ति का मालिक नहीं हो गया। रजिस्ट्री होने के बाद दाखिल खारिज हुआ तो वो संपत्ति का मालिक हुआ, ठीक है। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। सवाल है कि वंशावली कितने तरह से होता है और जो है वैल्यूएबल कौन सा है। वैल्यूएबल कोर्ट से आप बना लें, सबसे सही तरीका है। आप जो है किसी वकील से संपर्क कर दें, अपने चले जाएं अनुमंडल कोर्ट में, वहां बात करेंगे किसी वकील से कि आपको वंशावली तैयार करवाना है, वो सारा प्रक्रिया बता देंगे, तो उसका हर जगह वैल्यू है, कहीं कोई दिक्कत उसमें नहीं है।
सवाल ये है कि पूछ रहे हैं कि सर दिल्ली में दाखिल खारिज जो है होगा कि नहीं, मेरा पास रजिस्ट्री है प्लॉट का, मोहन गार्डन दिल्ली। सौ प्रतिशत दाखिल खारिज हो बिल्कुल होता है और दाखिल खारिज जो है, ठीक है, होने के बाद ही जो है आपका वो एक तरह से रजिस्ट्री सही माना जाएगा, ठीक है। तो दाखिल खारिज जरूर करा लें। मान लेते हैं जिससे भी आप संपत्ति खरीदे हैं तो दाखिल खारिज का जो प्रक्रिया होता है वहाँ का लोकल हो सकता है कि अगर मान लेते हैं अपने से अपने ही आपको आइडिया है तो लोकल हो सकता है कोई ऐसा काम ही करता होगा, कोई शॉप होगा जो ऑनलाइन वर्क करता होगा, तो वहाँ जो है करके आप उसको ऑनलाइन करवा लें। ऑनलाइन के बाद वो संपत्ति जो है फिर आपका नाम से ट्रांसफ़र हो जाएगा, फिर आप उस लैंड का टैक्स पे कर पाएंगे, ठीक है। तो बिल्कुल ज़रूरी है और बिल्कुल करा लेना। सवाल है कि मेरे पापा जो है आफ्टर रिटायरमेंट ने एक जो है ज़मीन खरीदा एंड रजिस्ट्री भी करा लिया और मोटेशन जो है को सीओ ने कैंसिल कर दिया एंड अब ज़मीन जो है दूसरे को बेचकर जो है मोटेशन भी करा दिया, यहाँ पे करा दिया। अब हमारा जो है एक तरह से फेक एफआईआर जो है और एब्यूज धमकाता है, प्लीज़ हेल्प मी। देखिए अगर ये जो है रिटायरमेंट के बाद खरीदे ना तो फिर अभी फ़िलहाल आपका हक बनता है, लेट नहीं कीजिए। आप हो सकता है कि इस मामले को लेकर एक बार तो पहले जिला अधिकारी के पास भी आपको ये आवेदन दे देना है, ठीक है, आवेदन दे देना है। लेकिन आप कहेंगे ये सबसे मतलब क्या होगा, बिल्कुल ये सबसे अच्छा है कि आप सिविल में याचिका दायर कीजिए कि आपकी रजिस्ट्री है, ठीक है, आपकी रजिस्ट्री है और दोबारा रजिस्ट्री हो गया ना, कोई कर दिया मान लेते हैं और आपका रजिस्ट्री करने वाला अगर व्यक्ति वही है जो दोबारा किया और उसका दाखिल खारिज हो गया, तो उस केस में जो है आप समझ सकते हैं उस पर धारा चार सौ बीस का भी फ्रॉड करने का भी आरोप लग सकता है और आपका संपत्ति तो वापस मिलना तय है अगर आपकी रजिस्ट्री पहले की हुई है तो ये तो ठीक है। तो आपको जो है एक तरह से नोटिस जो करना है उस व्यक्ति को जो जमीन को खरीदा है, उस व्यक्ति को जो जमीन को बेचा है, दोनों पार्टी को नोटिस करना पड़ेगा, ठीक है। तो बिल्कुल डरे नहीं, जो करता है कानून में बिल्कुल जाइए, अब किसी से कोई अब्यूज करने की जरूरत नहीं है, जो होना होगा वहां होगा और ये गारंटी है कि आप जो है केस जरूर जीत। सवाल है कि हमारे दादाजी की जमीन है और जिस पे जो है दादी, पापा और ताऊ जी का नाम है, पर ताऊ जी नहीं है, हमारे जो है सहमति के बिना अपना हिस्सा बेच दिए, ठीक है। अब हमें हमें नहीं पता कि जमीन कहाँ से बेचा है, कैसे पता करें। ये तो ज़मीन जिसको मान लेते हैं कि आपका जो भी संपत्ति दर्ज है, पहले उसको नक्शा में दिखा लीजिए कि कहाँ कहाँ है, ठीक है। तो नक्शा जो संपत्ति दर्ज होगा, जैसे जो भी कागज होगा ना, तो ये नक्शा में कोई अमीन बता सकते हैं, जो क्षेत्रीय अमीन है वो बता सकते हैं नक्शा से कि ज़मीन कहाँ कहाँ है। उसके बाद उस, उसके बाद उसका नकल आपको निकालना पड़ेगा। उस संपत्ति को अगर बेचा गया है, उस पर किसी और का कब्जा होगा तो उसे भी बात कर सकते हैं, हो सकता है वो भी कागज़ दिखा दे।
तो आप वो देख सकते हैं कि किधर से बेचा, क्या बेचा। तो रही बात संपत्ति की, यहाँ पे तो दादाजी की अगर ज़मीन है तो इसमें अगर दो भाई हैं तो दोनों का आधा आधा शेयर होगा, ठीक है। अगर ना वहाँ पे तो वो आधा अगर बेचे तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आधा से ज़्यादा अगर संपत्ति बेचेंगे तो फिर आपको उसके लिए फाइट करना। जो पिता थे वो यहाँ पे तीन भाई थे, तो दादा जो यहाँ पे हैं, ठीक है, दादा हैं और उन दादा के जो पिता हैं, ठीक है, पिता हैं वो तीन भाई थे, मतलब ये यहाँ पे एक भाई होंगे और यहाँ पे एक भाई होंगे, ठीक है। अब ये है पोजीशन। अब करें कि दो भाई का डेथ हो गया है और एक भाई का एक लड़की है, मतलब एक भाई जो दादा के पिता थे, ये जो इनके भाई हैं, इनका सिर्फ एक लड़की और उसी का वंश चला हो गया, ठीक है। तो लड़की वो चली गई और उनका कोई संतान नहीं था, वो भी डेथ हो गई। देखिए, अगर भाई का संपत्ति है और उसका मान लेते हैं वंशज नहीं है, संतान नहीं चला, तो पहला उत्तराधिकारी माना जाता है उस भाई का पिता, ठीक है, समझ लें मतलब ये बात। लेकिन अगर इस दुनिया में वो नहीं है तो दूसरा उत्तरा उत्तराधिकारी उसका भाई माना जाता है। अगर भाई भी दुनिया में नहीं है तो तीसरा जो होगा उसका यानी भतीजा माना जाएगा, यही नियम है। तो अगर ये लड़क मैंने इस जो है इस, इस परिवार में जो बन परिवार में जो वंशज है, ठीक है, इसका कोई भी नहीं है, तो फिर ये इनका हक होगा कानूनी तरीके से, कोई भी यहाँ पे रुकावट नहीं होगा। लेकिन लड़की है, अगर उसका वंशज चला है तो कानूनी तरीके से अगर लड़की शादी होकर चली भी गई, अगर उसका वंशज चला, वो लड़की मर भी गई, तो उनका बच्चा भी होगा, तो कानूनी तरीके से उस संपत्ति को कानून के द्वारा हासिल कर सकता है, ठीक है। सवाल है कि किसी ने अगर दोबारा मेरी जमीन का झूठी पावर ऑफ अटर्नी बना के जमीन का जो है अपने नाम पे करा ले जमीन, ठीक है, तो क्या ये तरह से वापिस, देखिए जमीन को अगर झूठा तरीका से बना के बेच दे, कुछ भी कर दे ना, तो आप उसको जो है एक तरह से कैंसिल करवा सकते हैं, आप उसके लिए कोर्ट का सहारा ले सकते हैं, चाहे तो आप अधिकारी के पास भी उसका कंप्लेन कर सकते हैं, केस फाइल जो है चाहे एसडीएम में कर दें, ठीक है, या जिला अधिकारी के पास जो है आप कर सकते हैं उसको। दूसरा नहीं तो न्यायालय है, है उसके लिए न्यायालय में जो है उसको ये फर्जी करार आप दिया जा सकता है, और ये ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा। क्या है कि वो का दस्तावेज झूठा है, आदमी उसमें झूठा है, अगर सही आदमी रहेगा उसको बनाने के लिए तो उसमें उसका हस्ताक्षर हो गया, सब कुछ हो गया, सारा डिटेल हो गया। तो अगर वैसा कोई करता है तो वो तुरंत आप उसको फर्जी साबित करके रद्द करा के रजिस्ट्री को कैंसिल करा सकते हैं। रजिस्ट्री कैंसिल कराने का प्रावधान जो है वो दिया गया है, ठीक है, रिलीफ एक्ट के तहत। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय।